दोस्तों अगर आप भी हार्दिक पांड्या को बेहतरीन क्रिकेटर मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों वर्ल्ड कप टीम का ऐलान होते ही पाकिस्तानी दिग्गजों ने उड़ाया भारत का मजाक और कह दिया कुछ ऐसा जिसको सुनकर आपका भी खून खौल उठेगा। आखिरकार वर्ल्ड कप टीम को देखते हुए पाकिस्तानी दिग्गजों ने क्या सनसनीखेज बयान जारी किया, जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, rohit sharma, क्रिस गेल और ए बी डिविलियर्स में से कौन है टी ट्वेंटी का सबसे बेहतरीन ताबड़तोड़ बल्लेबाज? इस बात का जवाब हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है, एशिया कप की समाप्ति हो चुकी है और अब एशिया कप तुरंत बाद भारतीय चयनकर्ताओं ने भारतीय टीम का वर्ल्ड कप के लिए कर दिया ऐलान और भारतीय टीम अब वर्ल्ड कप के लिए पूरी तरीके से हो चुकी है तैयार। लेकिन भारतीय टीम की तरफ से एशिया कप के मुकाबले दो से तीन खिलाड़ियों का बदलाव किया गया है और भारतीय टीम का ऐलान होते ही पाकिस्तानी दिग्गजों ने टीम को देखते ही जहरीला बयान जारी किया, जिसमें पाकिस्तानी दिग्गजों ने भारतीय टीम को मिली एशिया कप में पांच विकेट से करारी हार के बावजूद वर्ल्ड कप में हराने के लिए धमकी दे डाली। आपको बता दें, भारत और पाकिस्तान का वर्ल्ड कप का महामुकाबला तेईस अक्टूबर को खेला जाएगा और यह भारत और पाकिस्तान दोनों का पहला मुकाबला वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का होगा। तो वहीं पाकिस्तानी दिग्गजों की तरफ से वकार यूनिस ने बयान जारी करते हुए कहा है कि भारतीय टीम टी ट्वेंटी की नंबर वन टीम है, लेकिन जिस तरीके की टीम का वर्ल्ड कप के लिए चयन किया गया है वो काफी ज्यादा बेकार है, क्योंकि भारतीय टीम में कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं जो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। क्योंकि भारतीय टीम की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ हारे गए दूसरे मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से सबसे बेहतरीन गेंदबाजी करने वाले रवि बिश्नोई को वर्ल्ड कप की टीम से बाहर कर दिया गया है और उनको टीम के बैकअप प्लेयर के रूप में शामिल किया गया है, जो बिल्कुल ही गलत है। और इस तरीके से भारतीय टीम बिल्कुल भी वर्ल्ड कप जीतने योग्य नहीं है और भारतीय टीम को काफी ज्यादा बदलाव की आवश्यकता वर्ल्ड कप के नजरिए से है। तो वहीं वसीम अकरम ने कहा कि भारतीय टीम में बदलाव होने की आवश्यकता थी, लेकिन भारतीय चयनकर्ताओं ने बिल्कुल भी बदलाव नहीं करे और जो बदलाव करने की आवश्यकता भारतीय टीम के लिए थी वो भारतीय नजरअंदाज कर गए हैं और उनकी जगह बननी चाहिए थी, जहां मोहम्मद शमी और संजू सैमसन को लेकर काफी जा रहा हूं दिक्कतें भारतीय चयनकर्ताओं ने खड़ी कर दी हैं, जहां इन दोनों खिलाड़ियों के ऊपर काफी ज्यादा निगाहें सभी की थी, लेकिन दोनों को टीम से बाहर कर समर्थकों को गहरा झटका दे दिया गया है और अब इस टीम को देख लग रहा है कि भारत मुकाबले में हार जाएगी। इसके अलावा शोएब अख्तर ने कहा है कि भारतीय टीम को वैसे नंबर वन टीम है, लेकिन जिस तरीके से इस टीम का ऐलान किया गया है वो इस बात की स्पष्टीकरण करता है कि भारत की टीम को वर्ल्ड कप जीतने की कोई भी जल्दी नहीं है, क्योंकि ये टीम काफी ज्यादा बेकार है। जहां भारतीय टीम एक बार फिर से गलतियां कर रही है और अब भारतीय टीम के इन खिलाड़ियों के ऊपर दारोमदार रहेगा जो ये पूरा करने में कमजोर साबित हुए। और अब भारतीय टीम को एक बार फिर से पाकिस्तान की टीम बाहर आने के लिए तैयार बैठी है, क्योंकि पाकिस्तान की टीम इससे कई ज्यादा बेहतर वर्ल्ड कप की टीम का ऐलान करेगी तो वर्ल्ड कप में भारतीय टीम को पाकिस्तान की टीम बेहद आराम से हरा देगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, भारत की world cup team T twenty world cup जीतने में सफल हो पाएगी या नहीं? अपनी राय नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।